2024 के चुनाव से पहले कांग्रेस की अगुवाई में या नेतृत्व में या उनकी मार्गदर्शन में कहें तो इंडिया फॉर्म का एक गठबंधन अस्तित्व में आया है। पिछले दिनों राजधानी रांची में भी विभिन्न दलों की बैठक हुई है। KN Tripathy साहब हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं। दादा, क्या लग रहा है वो इफेक्टिव हो पाएगा 2024 के चुनाव से पहले?
माहौल बदल रहा है देश में। मणिपुर में जो घटना हुई, हरियाणा में जो घटना घट रही है, जिस तरह से पूरे देश में जो घटनाएं घट रही हैं, उससे देश का माहौल बदल रहा है। ये आम लोग ये समझने लगे कि भाई क्या बात है कि 3 महीनों से मणिपुर जल रहा है और न राज्य सरकार कोई कदम उठा रही है, न केंद्र सरकार कोई कदम उठा रही है, सब लोग घटना को होने दे रहे हैं। तो क्या आदमी का जान सिर्फ सत्ता प्राप्ति का वोट बैंक का माध्यम बन गया है? क्या आदमी की इज्जत आबरू किसी के वोट बैंक का माध्यम बन गया है? इस तरह की चर्चाएं गांव देहात में, शहर के चौक चौराहे पर चल रही है। हमें लगता है कि माहौल बदल रहा है। यदि इंडिया जो गठबंधन बना है पूरे देश में और ज्वाइंटली लड़ती है तो बहुत अच्छा प्रदर्शन करेगी।
आप तो वरिष्ठ नेता रहे हैं, पूर्व मंत्री रहे हैं, विधायक रहे हैं। पिछले 4 दिनों से जो सदन चल रहा है उसमें आम लोगों की बात कम सुनी जा रही है, आपसी हंगामा तू तू में ज़्यादा हो रहा है। आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए? आप तो सत्ताधारी दल,
ये अक्सर झारखंड राज्य में विधानसभा कम से कम 90 दिन चलनी चाहिए, लेकिन ये परंपरा बनी हुई है जब से सरकार बनी है और बीजेपी ने परंपरा बना दिया और सब उसको ढो रहे हैं कि 3-4 दिन के लिए, 5 दिन के लिए बैठती है सदन और उसमें जो विपक्ष है वो हल हंगामा मचा करके काम होने नहीं देता है। तो यहाँ कमतर विधानसभा का जो उपयोगिता है वो बहुत कम होता है। उस पर नहीं, पूरे राजनीतिक दल, पूरा पॉलिटिकल संरचना उसके लिए जवाबदेह है कि अधिक चले और सब लोग चलाएं।
कांग्रेस भी रिस्पॉन्सिबल है कि नहीं इसके?
जो लोग नहीं चलाते हैं सरकार कार्रवाई करे, चलाए। यदि कोई व्यक्ति जोर जबरदस्ती करके विधानसभा को चलने में अकारण बाधक बन रहा है तो उनको मार्शल आउट करे और सरकार चलाए, कौन रोकता है?
ये तो बहुत आइडियल स्थिति की आप बात कर रहे हैं कि 90 दिनों तो सदन चले, लोगों के हित में बात हो, मगर ऐसा होता नहीं। आपने देखा हो, आपकी सरकार भी है, आपकी सरकार के जो लोग हैं खुद धरना प्रदर्शन यहाँ करते हैं, विपक्ष बगल के लोग करते
नहीं, हमने जब मैं भी यहाँ मंत्री था, विधायक था, इस सदन में मैंने ही खुद कहा है कई बार कि कम से कम एक कानून बनाइए कि 90 दिन विधानसभा 365 दिन में चले और ये चलना चाहिए। ऐसा वैधिक व्यवस्था, वैधानिक व्यवस्था इस विधानसभा में होना चाहिए।
हैं। अभी जो खास करके विपक्ष की तरफ से ये आरोप लगता है कि जो कस्टोडियन है स्पीकर, उनका संरक्षण विपक्ष को प्राप्त नहीं होता।
अब ये तो मैं नहीं कह सकता, क्योंकि जिस चीज़ को मैंने देखा नहीं है, महसूस नहीं किया है, मैं सदन में नहीं बैठ रहा हूँ यहाँ के सदन में, तो मैं नहीं बता सकता। जब मैं बैठूंगा, महसूस करूंगा तो आपको बताऊंगा।
फिर भी एक आखिरी सवाल, 2024 के चुनाव में पहले एक डुमरी का बाई इलेक्शन होना है, कांग्रेस की अपनी रणनीति को लेकर आपका क्या कुछ आकलन है?
अभी जितना जहाँ जहाँ बाई इलेक्शन होगा उसमें कांग्रेस पूरी ताकत से गठबंधन के साथ लड़ेगी, अपने साथ लड़ेगी। जहाँ कांग्रेस लड़ेगी वहाँ पूरा गठबंधन रहेगा, जहाँ कांग्रेस नहीं लड़ेगी वहाँ भी कांग्रेस गठबंधन के साथ मजबूती से लड़ेगी।
एक आखिरी, बहुत दिनों के बाद आपकी आमद राजधानी रांची में होती है, इतनी कम आमद के पीछे क्या है? पार्टी का एक्सेप्टेंस कम है, लोगों का एक्सेप्टेंस तो नहीं बोलना चाहिए, मगर फिर भी क्या वजह है, हम ये जानते हैं।
नहीं, ऐसी बात नहीं है। होता क्या है कि हमारे कई जवाबदेहियाँ हैं। हम ट्रेड यूनियन में पूरा देश में मुझे जाना पड़ता है, दिल्ली जाना पड़ता है, क्षेत्र में भी मुझे असेंबली, पार्लियामेंट, सभी पूरे प्रमंडल में हर जगह लोग मुझे ही बुलाते हैं, तो उनके दुख सुख में शामिल रहना पड़ता है। इसके अलावा पूरे देश में एक सोशियो पॉलिटिकल रिफॉर्म का ऑर्गेनाइजेशन चल रहा है, मगध फाउंडेशन, उसको लेके अभी बिहार के बक्सर तक मैं दौरा करके आया हूँ।
त्रिपाठी ये जहाँ बताना चाह रहा है कि जो हमारा जो दायरा है वो झारखंड के बाहर भी है,
बाहर भी है और उधर भी हम काम करते हैं, इसलिए रांची में
इसकी वजह से आपकी पकड़ लगता है थोड़ी कमज़ोर हुए पार्टी में झारखंड में, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा आपका इन्वॉल्वमेंट हम नहीं देख पाते हैं।
नहीं, ऐसी बात नहीं है। पार्टी में जहाँ बड़े पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की जब बैठक होती है, जब बड़े निर्णय होने वाले होते हैं तो हम लोग आते हैं और डे टू डे निर्णय के लिए पदाधिकारी बने हुए हैं, जनरल सेक्रेटरीज हैं, यहाँ अध्यक्ष हैं, सब लोग अपना अपना काम कर रहे
एक आखिरी सवाल, अभी बीच में एक राजनीतिक दलों के अंदर एक कयास थी कि जो प्रदेश कांग्रेस का नेतृत्व परिवर्तन की गुंजाइश बन रही है, आपका क्या आकलन है, कंटिन्यू हो रहना चाहिए?
हैं। जो चीज़ हमारे हाथ में है उसमें मैं आकलन नहीं लगाया करता, जो हमारे हाथ में नहीं है वो मेरे हाथ में बनाना या बिगाड़ना नहीं है। तो जिन लोगों के हाथ में वही बता सकते हैं, हमारे हाथ में तो है कि जो परिस्थितियां हैं उसके साथ काम करना।
ठीक है, आपने सुना, ये थे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पूर्व मंत्री KN Tripathi, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि कांग्रेस के इतर और कांग्रेस के बाहर, झारखंड के अंदर और झारखंड के बाहर भी उनका कामकाज है, लिहाजा उनको उनकी जो गतिविधियां हैं, उनके जो मौजूदगी है वो प्रदेश कांग्रेस के अंदर पर आपको थोड़ी कम नज़र आती है, बावजूद उसके वो एक्टिवली पार्टी की कार्रवाइयों को, पार्टी के गतिविधियों पर नज़र रखते हैं। जहां तक सदन के अंदर और सदन के बाहर विपक्ष के हंगामे का सवाल है या सदन नहीं चलने देने का सवाल है, तो उन्होंने कहा कम से कम एक कानून ऐसा ज़रूर बनना चाहिए जिसमें साल में कम से कम 90 दिनों तक सदन चले, ताकि जनता के और लोकहित के कार्यों को अमली जामा पहनाया जा सके। कैमरामैन विकास के साथ रांची से न्यूज़ 22SCOPE के लिए शहनवाज।